आइए दोस्तों, आप लोग बीच में एक काफ़ी इम्पोर्टेंट प्रश्न पे चर्चा करने जा रहे हैं कि DIPLOMA ENGINEERING ट्रेनिंग होता क्या है। तो DIPLOMA ENGINEERING ट्रेनिंग एक कंपनी बेसिस ट्रेनिंग है, जिसमें कंपनी फ्रेशर डिप्लोमाधारी को ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है, जिससे वो फ्यूचर में किसी भी कंपनी में जाए तो काफ़ी अपना परफॉर्मेंस अच्छा दे सके। अब प्रश्न उठता है कि कोई कंपनी क्यों DIPLOMA ENGINEERING ट्रेनिंग कराती है। तो भारत सरकार के द्वारा एक प्रावधान है कि यदि किसी इंडस्ट्रीज में कम से कम तीस से ज़्यादा यदि एम्प्लॉय है तो उसको किसी न किसी तरह का ट्रेनिंग प्रोवाइड करना है, जैसे डीईटी, अप्रेंटिस या नीम। इस कारण किसी सभी कंपनी को एक किसी न किसी ट्रेनिंग को प्रोवाइड कराई जाती है। अब आते हैं कि डीईटी करने के क्या फ़ायदे हैं। तो डीईटी एक लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग है। लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग होने के कारण आप लोगों का कोर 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 डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट बन जाता है। कोई भी डिपार्टमेंट यदि आपको मिलता है तो आप लोगों का कोर डिपार्टमेंट होता है, जिससे यदि आप लोग दूसरे कंपनी में जाते हैं तो उसमें काफ़ी एक्सपीरियंस आप लोग को रहता है और उसमें उस काम को करने में आपको रुचि आती है और अच्छे अच्छे पैकेज पे आप लोग किसी भी कंपनी को ज्वाइन कर सकते हो या जिस कंपनी में आप लोग ट्रेनिंग लेते हो वो कंपनी यदि परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तो खुद रख लेती है। मैक्सिमम टाइम यही होता है कि जो जिस कंपनी में आप ट्रेनिंग लेते हो वही कंपनी आपको रख लेती है। Thank you. ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.